नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। चलिए इस वीडियो में homeopathy की पब्लिक इमेज फिर से इंप्रूव करते हैं। बात करते हैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर जहां पर लिवर, फैटी लिवर जैसी एक जनरल बीमारी से होते होते धीरे धीरे हमारी गलतियों की वजह से cirrhosis में कन्वर्ट हो जाता है, जहां से लिवर को वापस रिकवर करना बेहद मुश्किल है। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि कई बार लोगों को गुमराह किया जाता है कि homeopathy से cirrhosis में 100% इलाज मुमकिन है, और इसीलिए इस वीडियो को बनाया गया है ताकि आप समझें, आपको पता चले कि क्या वास्तव में homeopathy से liver cirrhosis को रिवर्स कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं या homeopathy से कुछ मदद कर सकते हैं तो कौन सी दवाइयां हैं जो कहीं ना कहीं self-medication में मरीज की मदद कर पाएंगी। आप समझदार हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे ताकि आपकी नॉलेज थोड़ी सी बढ़े और homeopathy का जो समाज में नाम है खराब ना हो। तो चलिए सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं इस वीडियो में कि ये liver cirrhosis है क्या। देखिए, liver cirrhosis सीधी भाषा में बोलूं तो स्टेज फोर लिवर डिजीज है, यानी कि धीरे धीरे करके हमारा लिवर अब अपने एंड स्टेज में जाता चला जा रहा है। तो लिवर कैंसर से पहली जो स्टेज है, जो स्टेज फोर जिसे हम बोलते हैं, उसको liver cirrhosis कहा जाता है। अब ये स्टेज फोर कहाँ पहुंचती है, कैसे पहुंचती है, समझिए। स्टेज फोर का मतलब है fatty liver grade one, grade two, grade three, धीरे धीरे करके ग्रेड फोर में cirrhosis एंड cirrhosis के बाद लिवर कैंसर। बहुत आसान भाषा में मैंने आपको समझा दिया। इसका क्या मतलब हुआ कि यदि आप एक फैटी लिवर के मरीज हैं और आप अपने फैटी लिवर का ध्यान नहीं रख रहे हैं, उसको ठीक करने के लिए कोई भी स्टेप नहीं उठा रहे हैं, तो धीरे धीरे करके फैटी लिवर ग्रेड वन से ग्रेड टू में जाएगा, फिर थ्री में जाएगा और थ्री से स्टेज फोर यानी liver cirrhosis में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसमें क्या होता है, इस बीमारी में हमारे लिवर के अंदर स्कार टिश्यू होने लग जाता है, उसे हम स्कैरिंग बोलते हैं। स्कैरिंग का क्या मतलब है, छोटे छोटे एरियाज में धीरे धीरे करके हमारे लिवर के जो सेल्स है वो मरने लग जाते हैं, काम करना बंद कर देते हैं, नेक्रोसिस हो जाती है, डिकम्पोजिशन होने लग जाता है, और जो बाकी एरिया है लिवर का वो कुछ हद तक ठीक काम कर रहा होता है। यानी लिवर सौ परसेंट फंक्शनिंग से घट के धीरे धीरे करके उसकी फंक्शनिंग कम होती चली जाती है। तो जो स्कार टिश्यूज हैं जब वो ज्यादा मात्रा में बढ़ जाएंगे तो उसको हम बोलेंगे liver cirrhosis. चलिए अब चर्चा कर लेते हैं थोड़ा सा liver cirrhosis की कुछ स्टेजेस के बारे में, कैसे कैसे पहुंचेंगे। जैसा मैंने आपको शॉर्ट में बताया कि फैटी लिवर हुआ आपको ग्रेड वन हुआ, फिर ग्रेड टू होगा, फिर ग्रेड थ्री होगा, फिर ग्रेड फोर होगा। ग्रेड फोर तक पहुंचेंगे तो स्टेज फोर जो है वो liver cirrhosis की स्टेज है। ठीक, अब ये जो liver cirrhosis की स्टेज है, यहां पर दो स्टेजेस आती हैं। पहली होती है कॉम्पेंसेटेड और दूसरी होती है डीकॉम्पेंसेटेड। कॉम्पेंसेटेड का मतलब है कि जब हमारा शरीर लिवर से थोड़ा बहुत काम ले पा रहा है, तो उसको हम बोलते हैं कॉम्पेंसेटेड स्टेज। अब अगर कॉम्पेंसेटेड स्टेज है तो यहां पर आप लिवर को बहुत समय तक पैलिएशन की तरह दवाइयां दे देकर लिवर से काम करवा करवा कर उसको अपनी जगह मेंटेन करके सालों साल रख सकते हैं। लेकिन अगर डीकॉम्पेंसेटेड स्टेज आ गई तो इसका मतलब क्या है, लिवर ने अपना काम करना बहुत हद तक कम कर दिया है, जहां से शरीर अब कंपेंसेट नहीं कर पा रहा, लिवर के बिना काम नहीं कर पा रहा, ठीक है, और कोशिशें करने के बावजूद लिवर उतना ज्यादा साथ शरीर का नहीं दे रहा, तो that is called as decompensated stage. तो आगे आपको बात समझ कि कैसे कैसे धीरे धीरे करके शरीर के अंदर लिवर गड़बड़ करने लग जाता है। अब सवाल ये उठता है कि भाई कैसे पता चलेगा कि हमको liver cirrhosis हो रहा है। बहुत आसान तरीका है कि भाई इन्वेस्टिगेशन कराएंगे। कौन सी इन्वेस्टिगेशन? लिवर फंक्शन टेस्ट, उसमें देखेंगे बिलिरुबिन, ठीक है, टोटल बिलिरुबिन, या फिर हम यहाँ पर indirect and direct bilirubin. Direct bilirubin अगर हाई होता है तो कहीं ना कहीं दिक्कत है, जॉन्डिस की स्टेज में है। S G O T, S G P T बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाएं, जो लगभग 600-700 के ऊपर जाने लग जाएं, ठीक, एल्कलाइन फॉस्फेटेज कुछ गड़बड़ करने लग जाए या जीजीटी गड़बड़ करने लग जाए, प्रोथ्रोम्बिन टाइम गड़बड़ करने लग जाए, तो ये सारे लिवर फंक्शन टेस्ट में दिखाई देंगे। एक डॉक्टर अच्छे से जज कर सकते हैं आपकी रिपोर्ट्स को देख के। इसके बाद हमें चाहिए अल्ट्रासाउंड पेशेंट का, जिसमें हम देखेंगे लिवर की क्या कंडीशन है, और अगर अल्ट्रासाउंड में हमें दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर कुछ चीज़ें ठीक नहीं है तो हमें चाहिए फाइब्रोस्कैन। फाइब्रोस्कैन से क्लियरली पता चलता है कि लिवर की क्या स्टेजिंग है और लिवर इस समय कौन सी फैटी लिवर ग्रेड स्टेज में है, स्कार टिश्यू कितना ज़्यादा बन रहा है, और उसके अकॉर्डिंग क्लियर हो जाता है कि पेशेंट को liver cirrhosis है या नहीं। अब अगर साइन और सिम्टम की बात करें कि भैया क्या लक्षण है इसके, कैसे पता चलता है मरीज के अंदर देख के। भाई मरीज हमारे पास आता है, कहता है जी भूख नहीं लग रही, कमजोरी आ रही है, थका थका महसूस कर रहा हूँ, पड़े रहने की इच्छा कर रही है, शरीर पीला पड़ रहा है, आंखें पीली हो रही हैं, पेशाब पीली आ रही है, झागदार आ रही है, पड़े रहने की इच्छा कर रही है, वजन कम होता जा रहा है। और ये सारी चीज़ें कितने दिनों में हुई हैं? लगभग मान के चलिए पिछले तीन महीने के अंदर धीरे धीरे करके ये चीज़ बढ़ती जा रही है। अब लगभग पिछले पंद्रह बीस दिनों से कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब हो रही है, दवाइयाँ उतना अच्छा सा काम नहीं कर रही, ठीक। अब इसके बाद जो आप पेशेंट के अंदर देखते हैं वो क्या देखेंगे, थोड़े से ऐसे एडवांस सिम्टम्स देखेंगे जिससे कि पता चले कि भाई वास्तव में क्या कंडीशन है। अब अगर पेशेंट के पेट में पानी भरने लग जाए, एसाइटिस होने लग जाए, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं लिवर जो है पेशेंट का इफेक्ट होने लग गया। पेशेंट के पैरों में सूजन आने लग जाए और वो आप उसे उंगली गड़ाएं तो वो जो है गड्ढा पड़ने लग जाए, यानी ड्रॉप्सिकल स्वेलिंग आ जाए, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं liver cirrhosis की तरफ पेशेंट जा रहा है। इसके साथ में अगर किडनीज इफेक्ट करने लग जाए तो इसका मतलब किडनी इन्फेक्शन होने लग गए। कई बार मरीज की सांस फूलने लग जाती है, शरीर में थकान कंपन होने लग जाता है, बहुत ज़्यादा S P O two levels गड़बड़ होने लग जाते हैं मरीज के, गहरी गहरी मरीज सांस ले रहा होता है, बिल्कुल बिस्तर ऐसी स्टेज पे आ जाता है, तो इसका मतलब अब कंडीशन बहुत ज़्यादा आगे तक बढ़ चुकी है। तो ये सारे एडवांस स्टेजेस होते हैं पेशेंट के।
तो अगर हम अर्ली डिटेक्शन कर लेते हैं, सिम्टम्स देखकर इन्वेस्टिगेशन करा के, तो यहाँ पर मरीज की जान बचाई जा सकती है और उसकी पूरी तरह से मदद की जा सकती है। अब आ जाइए मेन सवाल के ऊपर कि भैया क्या homeopathy से liver cirrhosis को रिवर्स कर पाना मुमकिन है? ध्यान से बात को समझिए, जितनी बातें मैंने आपको बताई ना, ये फिजूल बातें नहीं थी। अगर पेशेंट की कंडीशन कंपनसेटेड कंडीशन में है या कंपनसेटेड स्टेज में है, जहां पर लिवर से शरीर थोड़ा बहुत काम ले पा रहा है, और अगर हम दवाई लिवर की देते हैं तो उसके बाद लिवर की फंक्शनिंग कुछ पहले से बेहतर हो जा रही है, मरीज के सिम्टम कुछ इंप्रूव हो जा रहे हैं, और अगर मरीज अपनी डाइट, एक्सरसाइज और रूटीन शरीर के हिसाब से, मरीज की कंडीशन के हिसाब से मेंटेन कर रहा है, समय से दवा खा रहा है, तो फिर मरीज काफ़ी हद तक एसिम्टोमेटिक स्टेज में अगर पहुंच रहा है तो that means कि homeopathy से आप इस कंडीशन को यहां पर रोक कर रख सकते हैं। मरीज काफ़ी सालों तक या हो सकता है ज़िंदगी भर खुद को कहीं ना कहीं मेंटेन रख सकता है अगर वो सारी कंडीशंस ध्यान रख रहा है तो। लेकिन अगर पेशेंट का cirrhosis डीकम्पेंसेटेड स्टेज में है तो यहां पर हम मरीज को सिर्फ सिम्टोमेटिक इंप्रूवमेंट दे सकते हैं। अब अगर आप रिवर्सल के बारे में पूछेंगे कि भाई आपने तो सवाल कहा था कि क्या रिवर्स हो सकती है, अगर पेशेंट का जो फैटी लिवर है वो ग्रेड थ्री स्टेज से अब धीरे धीरे करके cirrhosis में जा रहा है, पूरी तरह से नहीं पहुंच पाया है, लगभग 20%, 25%, 30% तक के आसपास पहुंचा है, तो यहां पर कुछ हद तक रिवर्सल मुमकिन है। लेकिन ये कह पाना इस वीडियो के थ्रू बिल्कुल गलत होगा कि हर मरीज में हम रिवर्स कर सकते हैं। ये पेशेंट टू पेशेंट डिपेंड करता है। अच्छे से अच्छे liver surgeons, liver specialist doctors भी, गैस्ट्रो स्पेशलिस्ट भी ऐसे कंडीशन में पेशेंट को ठीक नहीं कर पाते, और homeopathy और आयुर्वेद के साथ में ऐसे केसेस में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल जाते हैं। लेकिन सब कुछ डिपेंड करता है एक डॉक्टर की ईमानदारी और मरीज जो है वो कितना उस ईमानदारी को एक्सेप्ट करके मेहनत करने को राजी है, उसका परिवार कितनी उसकी मदद कर रहा है, इन सभी चीज़ों के ऊपर बहुत सारी चीज़ें मैटर कर जाती हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि अगर हम हर मरीज को रिकवर नहीं कर सकते तो फिर homeopathy किस तरह से cirrhosis के मरीज के काम आएगी। देखिए, दो दवाइयां जो मैं अब यहां बताऊंगा, सबसे पहले वो दो दवाइयां cirrhosis का हर पेशेंट अगर साठ दिन तक लेता है तो उसे सिम्टोमेटिक रिलीफ हंड्रेड परसेंट मिलेगा। ये मैं सिर्फ एक मरीज के ऊपर बात नहीं कर रहा, मैंने बहुत सारे मरीज देखे हैं अपनी प्रैक्टिस में, और ये दोनों दवाइयां अगर हम पेशेंट को देते हैं तो वहां पर सिम्टोमेटिक रिजल्ट्स साठ दिन के अंदर पेशेंट को मिलने लग जाते हैं। वो दो दवाइयां हैं chelidonium Q and Kalmegh Q. अगर आप ये दोनों दवाइयां चेलिडोनियम क्यू एंड कालमेघ क्यू दस दस बूंद दवा आधा कप पानी में डालकर दिन में तीन बार, हर बार खाना खाने के आधे घंटे के बाद पेशेंट को देने लग जाएं, साठ दिन तक रह, देते रहें, तो मैं इतना श्योर कर रहा हूं आप लोगों को कि हर पेशेंट में आपको सिम्टोमेटिक रिजल्ट्स जरूर दिखाई देंगे। अब चर्चा करेंगे कुछ ऐसी Homeopathic दवाइयों की जो कि एडवांस्ड liver cirrhosis के कंडीशन में पेशेंट को सिम्टोमेटिक इंप्रूवमेंट दे सकती है। तो अगर सपोज करिए कि आपके पास एक पेशेंट आया या हमारे पास एक पेशेंट आया जिसको liver cirrhosis डायग्नोज्ड है और उसको एसाइटिस हो गया है, ठीक है। एसाइटिस का मतलब है पेट में पानी भर गया, उसका पेट बिल्कुल एकदम तना हुआ है, फूला हुआ है, दबा रहे हैं तो बिल्कुल ढपली की दब, बजा रहे हैं, डपली की तरह आपको ऐसा लग रहा है बज रहा है, हर तरह से बज रहा है, वाटर बलून को जैसे मारते हैं ना वैसी फीलिंग आपको जो है महसूस हो रही है। तो ऐसी कंडीशन में एक दवा है जिसका नाम है कॉसिया अमारा। ये quassia amara is a very good medicine और स्पेशली जब liver cirrhosis हो रहा हो, एसाइटिस के साथ हो गया हो ना, तो यहाँ पर मरीज की बहुत अच्छी मदद करती है। अब कॉसिया अमारा उस कंडीशन में अगर मदर टिंचर में या थर्टी पोटेंसी में देना चाहें तो मदर टिंचर दस बूंद दवा दिन में तीन से पाँच बार के हिसाब से दे सकते हैं। आप आधा कप पानी में डालकर थर्टी पोटेंसी देना चाहें तो मात्र पाँच, दो से पाँच बूंद दवा आधा कप पानी में डाल के दिन में तीन से पाँच बार दे सकते हैं। लेकिन आप एक डॉक्टर से परामर्श लेने के बाद अगर देंगे तो हो सकता है कुछ और बेटर दवा साथ में मिल जाए, ज़्यादा बेहतर परिणाम आपको दिखाई दें। अब सपोज करिए कि उसी liver cirrhosis के पेशेंट में असाइटिस ना हुआ हो और उसके पैरों में भयंकर सूजन आ रही हो और ड्रॉप्सिकल स्वेलिंग है, यानी उंगली गड़ाने से बिल्कुल जो है गड्ढा पड़ रहा हो, तो ऐसी कंडीशन में एक दवाई है जिसका नाम है कार्डुअस मैरिनस, और ये कार्डुअस मैरिनस उस कंडीशन में liver cirrhosis में बड़े ही अच्छे रिजल्ट्स दिखाती है, ड्रॉप्सी भी इंप्रूव करती है, लिवर फंक्शनिंग भी इंप्रूव करती है, बड़े अच्छे रिजल्ट्स देती है। सिंगल मेडिसिन अगर आप यूज करें सिर्फ मदर टिंचर में ऐसी कंडीशन में, तो मदर टिंचर कार्डुअस का आप लगभग दस बूंद दवा दिन में तीन बार के हिसाब से, जरूरत पड़ने पर पांच बार तक आधा कप पानी में डालकर पेशेंट को देंगे तो पेशेंट को इन सिम्टम में रिकवरी मिलेगी और पेशेंट को सिम्टोमेटिक बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अब यहां पर चर्चा करते हैं एक ऐसी दवा की जो चाहे liver cirrhosis की कोई भी कंडीशन हो, कोई भी कॉम्प्लिकेशन हो, अगर आप उस दवा को सोच लें और इस्तेमाल करने लग जाएं तो सिम्टोमेटिक इंप्रूवमेंट्स मिलने बहुत लाजमी है। उस दवा का नाम है नैट्रम सल्फ्यूरिकम। ये नैट्रम सल्फ्यूरिकम जो मेडिसिन है, अगर आप सिक्स एक्स पोटेंसी में लें और सिक्स एक्स पोटेंसी में चार गोली दिन में तीन बार पेशेंट रेगुलरली ले, तो वो तीन से छह महीने तक अगर रेगुलरली इस दवा को लेता है, इस दवा के कोई साइड इफेक्ट नहीं मिलेंगे, क्योंकि एक बायोकेमिक मेडिसिन है। लेकिन ये हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है, लिवर को हर तरह से इंप्रूवमेंट दे सकती है, हर कॉम्प्लिकेशन में पेशेंट को रिलीफ दे सकती है। अब चाहे वो किडनी रिलेटेड डिसऑर्डर शुरू हो जाए, लंग रिलेटेड डिसऑर्डर शुरू हो जाए, असाइटिस हो जाए, ड्रॉप्सी हो जाए, या फिर पेशेंट को मल्टीपल कंप्लेंट्स होने लग जाए, ब्लीडिंग होने लग जाए, पेट फूलने लग जाए, है दुनिया भर की परेशानी होने लग जाए, तो अगर liver cirrhosis एडवांस स्टेज में पहुंच जाए और लगभग सभी तरह के लक्षण दिखाई दें, तो वहां पर नैट्रम सल्फ्यूरिकम एक ऐसी दवा है जो अगर आप आंख बंद करके शुरू कर देते हैं, तीन से छह महीने तक देते हैं ना, तो पेशेंट कहीं ना कहीं homeopathy को धन्यवाद देते हुए जरूर दिखाई देगा। तो I hope कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी है ना दवाइयों के बारे में, इलाज के बारे में, आपका बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। मैं सिर्फ आपसे इतना कहना चाहता हूं, देखिए जी, liver cirrhosis एक ऐसी बीमारी है जिसमें डॉक्टरी परामर्श की बहुत ज़रूरत है। खुद हीरो हीरालाल ना बने बेहतर, जो दवाइयाँ मैंने बताई हैं, अगर आप self-medication में यूज़ करना चाहते हैं ना, मैंने उसकी सेफर डोसेज बताई है, रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। ज़्यादा रिजल्ट चाहिए, एक अच्छे कुशल चिकित्सक को दिखाएं जिन्हें एक्सपीरियंस हो ऐसे केसेस को हैंडल करने का, जो बीमारी के बारे में जानते हो। आपको हमेशा homeopathy से अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो I hope कि मैंने इस वीडियो में जानकारी दी है, आप संतुष्ट होंगे, आपको सही समझ में आई होगी, आप लोगों तक इस जानकारी को ज़रूर पहुंचाएंगे। अगर मेरी ज़रूरत पड़ती है तो आप WhatsApp पर मेरे स्टाफ के साथ एक मेरा अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना, मेरी तरफ से नमस्कार, thank you and जय हिंद।